नमस्कार, मैं सुधीर कुमार त्रिपाठी आपका स्वागत करता हूं। मैं आपको पहले भी कई बार स्वागत कर चुका हूं, आज छठी बार आपका स्वागत करने जा रहा हूं, क्योंकि ये लेक्चर है आपका छठा और इसमें मैं एक नया चैप्टर लेकर के आपके सामने हूं और उस चैप्टर का नाम है respiratory system या श्वसन तंत्र। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में दो बातें बताई थी। पहला ये बताया था कि आप खाना कैसे खाएंगे, उस खाने को कैसे पचाएंगे, और दूसरे वीडियो में मैंने आपको बताया था, यानी दूसरे चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि उस गंदे खाने को, जो खराब खाना है, उसको आप कैसे निकालेंगे। तो याद रखना, खाने को निकालने की प्रक्रिया उत्सर्जन थी जो हमने आपको पढ़ाई थी। आज हम उस जो पचे हुए भोजन को जलाने की प्रक्रिया बताएंगे और इस प्रक्रिया से आपको भरपूर एनर्जी मिल जाएगी, भरपूर ऊर्जा प्राप्त हो जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि खाना खाइएगा तभी ऑक्सीजन की ज़रूरत होगी और ऑक्सीजन की ज़रूरत तभी होगी जब आप खाना खाइएगा। तो ऑक्सीजन के साथ खाना ज़रूरी है और खाने के साथ ऑक्सीजन ज़रूरी है। मैं यहाँ पर एक छोटा सा एग्जाम्पल दे करके फिर आगे के चैप्टर्स में चलता हूँ। और हाँ, मैं आपको आज फेफड़ों के बारे में विस्तार से समझाने जा रहा हूँ, यानी lungs के बारे में बताने जा रहा हूँ। पहले मैंने पाचन तंत्र पढ़ाया था, फिर इसके बाद उत्सर्जन तंत्र पढ़ाया था, किडनी, और आज मैं आपके सामने lungs या फेफड़े लेकर के आया हूँ। तो बेटा देखो, इस चैप्टर में क्या-क्या है, पहले तो आप लोग ये जान लीजिए कि इस चैप्टर में क्या-क्या है। इस चैप्टर में मैं आपको पढ़ाऊंगा फेफड़ों की संरचना और श्वसन तंत्र एवं प्रक्रिया, यानी जो आपकी ऑक्सीजन जाती है शरीर के अंदर, उस ऑक्सीजन का हमारे शरीर में उपयोग क्या है। मैं आपको फिर कह रहा हूं, यह कोर्स एनटीपीसी और RRB JE बेस्ड है, इसीलिए कंटेंट जितनी ज़रूरत है उतना ही दूंगा, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि सभी एग्जाम का अपना एक स्तर या लेवल होता है। ठीक है, पिछले वीडियो में आपने क्या किया था, आपने ग्लूकोज बना लिया था पाचन के बाद। अब उसके बाद इस ग्लूकोज में एक बड़ी ही खराब चीज मौजूद थी, उसका नाम था क्या, यूरिया। और अब हमने यूरिया को किडनी के माध्यम से फिल्टर कर दिया था, यानी अब यूरिया आपका क्या हो गया, फिल्टर हो गया। अब आपके पास अच्छा वाला ग्लूकोज मौजूद है और अब हम इसके साथ क्या जोड़ देते हैं, ऑक्सीजन जोड़ देते हैं। और जैसे ही इसके साथ हम ऑक्सीजन जोड़ेंगे, तुरंत आपको क्या मिल जाएगी? उसका नाम है एनर्जी या ऊर्जा। तो बेटा ध्यान रखना, खाना खाने का मुख्य उद्देश्य क्या था? एनर्जी लेना। तो पहले आप याद रखिएगा, हवा खा के कोई जिंदा नहीं रह सकता, इसीलिए खाइए, पचाइए, निकालिए, जलाइए और क्या ले लीजिए? एनर्जी ले लीजिए। तो आइए हम आपको इस वीडियो में ये समझाने जा रहे हैं कि कैसे ऑक्सीजन आती है और हमारा फेफड़ा फूल जाता है और कैसे ऑक्सीजन को हमारे फेफड़ों से ब्लड ले लेता है और उसको एनर्जी के रूप में आगे की ओर बढ़ा देता है। तो चलिए आगे की स्लाइड की ओर आगे बढ़ते हैं। एक सुंदर और खूबसूरत सा बिना धुएं वाला सिगरेट, जो यानी जो बिना धुएं वाला सिगरेट कह रहे हैं, बिना धुएं वाला फेफड़ा आपके सामने बना हुआ है। अगर आपका, आप सिगरेट के शौकीन हैं, अगर आप गांजा चरस पीते हैं, अगर आप चूल्हे वाले खाने, चूल्हे वाला जो खाना होता है जिसमें धुआं निकलता है वहां पर बैठते हैं, तो आप ये जो सफ़ेद सफ़ेद दिख रहा है ना, ये सब कुछ आपका काला होगा। अगर आप दिल्ली में भी रहते हैं तो काला ही होगा, ठीक है। तो चलो बेटा, अब आपके सामने ये फेफड़ा बना हुआ है। इन सब की अपनी एक संरचना है, स्ट्रक्चर है। बहुत सिंपल सी बात है, मैं आपको कुछ समझाता हूं, बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। आपको पता होना चाहिए, हम मुख से भी सांस लेते हैं, नाक से भी सांस लेते हैं। तो चलो, नाक और मुंह से सांस लेना ये तो सब लोग कर लेता है, लेकिन मैं आपको पहले ये बताऊंगा कि हमारे दो फेफड़े होते हैं। देखो, दो फेफड़े होते हैं, लेकिन इनका कलर कैसा होता है? लाइट पिंक कलर का होता है, हल्के गुलाबी रंग का होता है। लेकिन जो लोग सिगरेट पीते हैं उनका फेफड़ा काले रंग का होता है। अब देखो, बायां फेफड़ा यानी बायां lungs, जो लेफ्ट lungs है, वो राइट lungs से छोटा होता है। और अब आप इसका कारण जानना चाहोगे कि बायां फेफड़ा दाहिने से छोटा क्यों होता है। तो बेटा मैं आपको बताना चाहता हूं, इसी जगह पर आपका हार्ट होता है और इसी हार्ट की वजह से आपका ब्लड क्या होता है? ऑक्सीजन। आप जानते हो हार्ट में, ब्लड में ऑक्सीजन कहां से आएगी? फेफड़ों से आएगी। इसीलिए यहां पर हार्ट होता है बाएं तरफ, इसीलिए आपका बायां फेफड़ा थोड़ा सा छोटा हो जाता है दाहिने के कंपैरिजन में। तो याद रखिएगा, lungs पिंक कलर का होता है और बायां फेफड़ा दाहिने की अपेक्षा क्या होता है? छोटा होता है। ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सुंदर सा फेफड़ा बना हुआ है, आइए बताते हैं आपको। बेटा हमारा जो फेफड़ा है वह एक झिल्ली से घिरा होता है। मैं आपको कई बार पढ़ा चुका हूं, हमारे शरीर में जितने भी अंग हैं लगभग किसी न किसी झिल्ली से घिरे होते हैं। जैसे किडनी घिरी थी पेरिटोनियम झिल्ली से, वैसे ही हमारा फेफड़ा किस झिल्ली से घिरा होता है, तो उसका नाम है क्या? Pleura membrane. क्या नाम है? Pleura membrane. और बेटा याद रखना, फेफड़ों को हम हिंदी में फुफ्फुस के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं? फुफ्फुस के नाम से जानते हैं। तो देखिए लिखा हुआ है फुफ्फुस। तो ये यानी जो झिल्ली होती है वो किसका आवरण होती है, तो वो फेफड़ों का आवरण होती है। तो देखिएगा इधर, तो इसका नाम होता है क्या? फुफ्फुस का आवरण। हम इसे प्लूरा मेम्ब्रेन के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको ये बताता हूं कि हमारा जो आ, lungs है उसमें ऑक्सीजन जाती कैसे है, उसमें ऑक्सीजन पहुंचेगी कैसे। तो देखो इधर बात को, आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि हमारे शरीर में लगभग पंचानवे हजार किलोमीटर की धमनी और सिराएं पाई जाती। कितने किलोमीटर? सुन के दंग रह जाइएगा, 95,000 किलोमीटर्स की आर्टरी एंड वेन्स पाई जाती है, और जिसमें से 90% केवल फेफड़ों में पाई जाती। समझ रहे हो? पंचानवे हजार किलोमीटर की धमनी और सिराएं पाई जाती हैं, जिसमें से केवल 90% केवल और केवल फेफड़ों में पाई जाती है। याद रखिएगा इस बात को। देखो इधर बेटा, आप लोगों को पता होना चाहिए, जैसा कि आपके सामने लिखा हुआ है, जानते हो ये लेफ्ट पार्ट है यानी बायां भाग। आप जानते हैं बेटा इसको क्या कहते हैं? राइट पोर्शन। तो ये राइट भाग होता है, वो लेफ्ट है तो ये राइट है। देखो ये राइट लोब्स हो गए, तो ये आपके सामने क्या है? लेफ्ट लोब हो गया। इसमें आपको कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है, जो फेफड़ा बाएं होगा वो बायां ही होगा, जो दाहिने होगा वो दाहिने ही होगा। ठीक है, अब देखिए इधर आप यहां देखोगे, जैसा ये देखो एक सिंगल स्ट्रक्चर हमने यहां से काट करके यहां निकाल दिया है। और बेटा याद रखना इसको हम कहते हैं क्या, यहीं पर ऐसे गोले गोले संरचना बनती है। ये देखो, ये ऐसी ऐसी, ये देखो, और ये संरचना आपके सामने बनी हुई है। आपके सीजीएल 2017 में क्वेश्चन आया था कि ये बताओ एल्वोलाई किसको कहते हैं? एल्वोलाई का मतलब होता है वायु कोष्ठक, यानी जहां पर ऑक्सीजन आती है और फिर हमारे ब्लड में चली जाती है। और ये देखो, ये आपका एल्वोलाई है, पूरा का पूरा एल्वोलाई, इसी में ऑक्सीजन आती है और इसकी दीवारों पर क्या होता है? ब्लड होता है, और वह ब्लड इसको ले लेता है तो और ले करके आपके शरीर के अंदर पहुंचा देता है। ध्यान रखिएगा इस बात को। तो याद रखना बेटा, वायु कोष्ठक जैसे हार्ट में चैम्बर होता है वैसे ही फेफड़ों में भी चैम्बर होता है, और इस चैम्बर का नाम है क्या? एल्वोलाई या वायु कोष्ठक के नाम से है। तो ध्यान रखिएगा, एल्वोलाई फेफड़ों का भाग होता है, वायु कोष्ठक फेफड़ों का भाग होता है। क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं और आपको आगे समझाने की कोशिश करते हैं। अभी तक आपको दो तीन बातें बताई। फेफड़ा एक झिल्ली से घिरा होता है, बायां फेफड़ा दाहिने से छोटा होता है क्योंकि बीच में यहां पे हार्ट पाया जाता है, याद रखिएगा। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, ये जो आपका माउथ वाले हिस्से से एक पाइप आता है बालक, उस पाइप को ऊपरी हिस्से को हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं ट्रैकिया। क्या नाम से जानते हैं? ट्रैकिया। लेकिन यहां मैं आपको एक चीज और बता देना चाहता हूं, ध्यान से सुनिएगा। ये जो बेटा ट्रैकिया है ना, ये हम लोगों में तो एक पार्ट है फेफड़े का। हमारा हमारा सांस लेने का मुख्य अंग क्या है? वो है फेफड़ा। लेकिन कॉकरोच में मेन ऑर्गन क्या होता है सांस लेने के लिए? तो याद रखना उसका नाम है क्या? ट्रैकिया। यानी आपके एसएससी में ही 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था कि कॉकरोच में कौन सा अंग सांस लेने के लिए होता है, तो हम उसे कहते हैं क्या? Trachea. Tracheal organ found in cockroach for respiration, यानी कॉकरोच में श्वसन क्रिया के लिए क्या पाया जाता है, तो उसका नाम क्या है? ट्रैकिया पाया जाता है। ध्यान रखना, ज्यादातर जो इंसेक्ट होते हैं, ज्यादातर जो कीट होते हैं, उनमें पाया जाता है। ध्यान रखना इस बात को। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे समझाते हैं। अब आप ये बताओ, मान लो एक ब्रांच आ रही है, तो उस ब्रांच को हम क्या कहते हैं? उस ब्रांच को आगे की ओर जाके ब्रैंकियोल्स के नाम से जानते हैं। देखो बेटा, ब्रांच से ब्रैंकियोल बना हुआ है, तो जो ट्रैकिया का आगे की ओर ब्रांच चला जाता है उसे हम ब्रैंकियोल्स कहते हैं। और ब्रैंकियोल्स बाद में और छोटी छोटी हो जाती है, सॉरी जो छोटा छोटा पार्ट होता है जो ब्रांचेस में डिवाइड होता है उसे ब्रैंकियोल्स कहते हैं। और ट्रैकिया का अगला भाग जो होता है ब्रोंकी कहलाता है। क्या कहलाता है? ब्रोंकी। तो याद रखना ब्रोंकी कहलाता है और ये ब्रैंकियोल्स कहलाता है। वैसे इन सब शब्दों से क्वेश्चन नहीं बनता, मैं आपको स्पष्ट रूप से बता देता हूं। अब सुनो, यहीं पर चैम्बर लगा होता है और मान लो ये ऑक्सीजन आ रही है, तो ये ऑक्सीजन आ करके इन इन एल्वोलाई में आ जाती है और इस एल्वोलाई से ऑक्सीजन कहां चली जाती है? आपके ब्लड। अंगूर के गुच्छों की तरह आपको एल्वोलाई लगा होता है। और बेटा जब आप सिगरेट पीते हैं तो यही एल्वोलाई यानी वायु कोष्ठक बंद हो जाते हैं और फिर सांस लेने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। ध्यान रखिएगा इस बात को। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे समझाने की कोशिश करते हैं आपको, ठीक है। देखो इधर, आप लोगों को पता होना चाहिए, बोलते हैं ना प्रधानमंत्री जी छप्पन इंच का सीना, तो बेटा छप्पन इंच का सीना होगा कैसे? जब आप किसी भी सेना या किसी भी पुलिस भर्ती में जाते हैं तो आपका सीना चौड़ा हो जाता है। चौड़ा करके दिखाओ तो बेटा आप बताओ, जब सांस लेते हो तो सीना फैलता है और जब सांस छोड़ते हो तो क्या होता है? आपका सीना सिकुड़ता है। तो जैसे ना ये ऐसे बना लेगा सीना। तो छप्पन इंच का सीना कैसे होगा? उसके पीछे कौन है? तो उसके पीछे है कौन? डायाफ्राम होता है बेटा। क्या होता है? डायाफ्राम। तो याद रखना, हमारे फेफड़े सिकुड़ते और फैलते हैं किसके कारण? तो याद रखना उसका नाम है क्या? डायाफ्राम। तो हमारे फेफड़े प्लूरल झिल्ली से घिरे होते हैं, जैसा मैंने आपको बताया। और हां, फेफड़ों का एक पार्ट है जो बाद में चल करके दो भागों में विभाजित हो जाता है, उस पार्ट को ट्रैकिया कहते हैं और उस भाग को ब्रैंकियोल्स और ब्रंकाई के नाम से जानते हैं। और हां, इसी ब्रंकाई से छोटे छोटे अंगूर के गुच्छों की तरह क्या लगा होता है? एल्वोलाई शब्द लगा होता है। और एल्वोलाई में जब ऑक्सीजन आ जाती है तो हमारा ब्लड उसको ले लेता है और फिर उसके बाद आपके ब्लड में पहले से ही ऑक्सीजन मौजूद है, सॉरी ग्लूकोज मौजूद है, और जैसे ही ऑक्सीजन जुड़ती है आपको एनर्जी मिलना स्टार्ट हो जाता है। कॉकरोच में कौन सा मुख्य अंग होता है जो सांस लेने के लिए पाया जाता है? तो नाम है क्या? ट्रैकिया। समझ में आ गई बात? तो चलिए, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। आगे की ओर बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। एल्वोलाई शब्द याद रखो, ट्रैकिया शब्द याद रखो, ब्रोंकाई शब्द याद रखो, चाहे ना याद रखो। लेफ्ट और राइट lungs होते हैं, लेफ्ट छोटा होता है, और इस प्लूरल झिल्ली को याद रखिएगा। अब हम नेक्स्ट स्लाइड पर आते हैं। देखिए बेटा, देखो आपके सामने दिया हुआ है, बताने की जरूरत नहीं है। Lungs is light pink colour, यानी फेफड़े हल्के गुलाबी रंग के होते हैं, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा फेफड़े हल्के गुलाबी रंग के होते हैं, तो फेफड़े हल्के गुलाबी रंग के होते हैं, याद रखिएगा। और जानते हैं हमारा जो फेफड़ा होता है वह एक मेम्ब्रेन से कवर्ड होता है, उसका नाम है प्लूरल झिल्ली। तो आपके सामने दिया हुआ है प्लूरल झिल्ली से घिरा होता है, ध्यान रखिएगा इस बात को। और हां, अब मैं आपको कुछ बातें इसमें बताऊंगा, उसके बाद ही आपको समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आप बड़ी आसानी से समझ जाएं। बेटो देखो, ये नाक है आपकी, ये नाक हो गई, नाक तो इधर से है, ये ऐसे ऑक्सीजन जाएगी और ये ऐसे आएगा। देखो ऑक्सीजन जाएगी, ये ऐसे, ये आ गया, ठीक है। अब अगर आप मुंह से सांस लेना चाहते हैं तो मुंह से भी सांस लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, जाएगा एक ही जगह पर। और सुनिएगा बेटा ध्यान से जरा सा, यहां पर एक ढक्कन होता है, उस ढक्कन को हम क्या बोलते हैं? तो याद रखना उस ढक्कन को हम बोलते हैं इपीग्लॉटिस। हां, उस ढक्कन को हम क्या बोलते हैं? इपीग्लॉटिस बोलते हैं। और सुनो, सांस वाली नली को हम फेरिंग्स कहते हैं और खाने वाली नली को हम ग्रास नलिका के नाम से जानते हैं। तो हमारे कहने का मतलब यह है, आप नाक से सांस लो या मुंह से सांस लो, दोनों जाएगा आपके फेफड़ों में ही। लेकिन नाक से सांस लेने में फायदा है क्योंकि नाक में आपके छोटे-छोटे हेयर्स पाए जाते हैं और जब आप सांस लेते हैं तो उसमें जाकर के धूल मिट्टी फंस जाती है और आप बड़ी आसानी से फ्रेश एयर ले जाते हैं। और हां, अगर आप सिगरेट पीते हैं तो कोई जरूरत नहीं फिल्टर करने की, क्योंकि सिगरेट में तो पहले से ही फिल्टर लगा होता है, जरूरत ही नहीं है आपको फिल्टर करने की। तो याद रखना बेटा, ये इपिग्लॉटिस एक ढक्कन है, ध्यान रखिएगा इस बात को। ऑक्सीजन चाहे आप यहां से ले लो और ऑक्सीजन चाहे आप मुंह से ले लो, कोई दिक्कत नहीं होती है, आपको पता होना चाहिए। देखो इधर, ये सांस वाली नली है, ये खाने वाली नली है। तो और याद रखना ये ढक्कन होता है और ये लैरिंग्स है जो हमारे आवाज के लिए जिम्मेदार है, हमारे साउंड के लिए जिम्मेदार है। तो याद रखना लैरिंग्स शब्द याद रखना, लैरिंग्स क्या है? तो लैरिंग्स हमारे सांस आवाज के लिए जिम्मेदार है। Larynx is also known as voice box. Larynx को वॉइस बॉक्स कहते हैं। आपको पता होना चाहिए इपिग्लॉटिस क्या करता है। जब आप खाना खाओगे ना बेटा, तो ये ढक्कन बंद हो जाता है इधर, जब आप सांस लोगे तो इधर बंद हो जाएगा। यानी एक बार में आप एक ही काम कर सकते हैं, या तो आप खाना निगल सकते हैं या तो आप ऑक्सीजन अंदर ले जा सकते हैं। दोनों काम आप एक साथ नहीं कर सकते। या तो फिर आप ऑक्सीजन अंदर ले जाइए और या तो आप खाने को निगल लीजिए। दो कार्यक्रमों में से सिर्फ एक ही कार्यक्रम आप कर सकते हैं और आप नहीं कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे समझाने की कोशिश करते हैं। तो देखो, हमारे कहने का बहुत सामान्य मतलब है कि अगर एपिग्लॉटिस नहीं होगा तो कभी-कभी क्या होता है, खाना खाते समय हमारी नाक से चावल निकल जाता है। तो समझ जाइए उस निकलने वाले चावल का कारण क्या था कि आप खाते समय भी बात कर रहे थे और आपका वो खाना कहीं ना कहीं विंड पाइप में चला गया, यानी आपके, अ, सांस वाली नली में चला गया, जिसकी वजह से आपको दिक्कत हो गई। तो इसीलिए इस ढक्कन को ठीक से बंद रखिए और खाना खाते समय बात मत करिए। ठीक है, क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। और लैरिंग्स की वजह से हमारे आवाज निकलती है, जिसको हम बोलते हैं क्या, वॉइस बॉक्स, वोकल कॉर्ड भी कह सकते हैं। बहुत आसान है, याद रखिएगा। ट्रैकिया मैं आपको समझा चुका हूं। एपिग्लॉटिस एक ढक्कन है, नाक से सांस लो या मुंह से सांस लो कोई दिक्कत नहीं, कहीं से भी सांस लो, जाएगा दोनों एक ही जगह पर। आपके सामने चित्र भी बना हुआ है। अब बात ये आती है, देखो लिखा हुआ है एपिग्लॉटिस एक ढक्कन है जो कि फेफड़ों से संबंधित तो होता है। फेरिंग्स क्या है? फेरिंग्स यहीं पर होता है, ये फेरिंग्स है मान लो, तो याद रखना बेटा ये फेरिंग्स है। और फेरिंग्स क्या होता है, वह श्वसन नलिका के नाम से जाना जाता है। फेफड़े प्लूरल झिल्ली से घिरे होते हैं, यह गुलाबी रंग के होते हैं, याद रखना। हम सबसे ज्यादा कौन सी गैस लेते हैं? नाइट्रोजन। और हमारे शरीर में नाइट्रोजन का कोई उपयोग नहीं होता, इसीलिए जितनी नाइट्रोजन हम लेंगे उतनी पूरी नाइट्रोजन हम शरीर से बाहर निकाल देंगे। यानी हमारे शरीर में नाइट्रोजन का किसी भी प्रकार से कोई उपयोग नहीं होता। तो याद रखिएगा, नाइट्रोजन आपकी बॉडी में इस्तेमाल नहीं होती, इसीलिए जितना नाइट्रोजन आप लेंगे उतना पूरा नाइट्रोजन आप शरीर से क्या करेंगे, बाहर निकाल देंगे। ध्यान रखना। हम 21% ऑक्सीजन लेते हैं, 17% इस्तेमाल करते हैं, चार परसेंट, सॉरी, 17% हम बाहर निकाल देते हैं फिर से, और चार परसेंट हम यूज कर लेते हैं। तो बच्चा अब आपका प्रश्न यही बनता है कि चार परसेंट ऑक्सीजन हम किस चीज को जलाने में यूज करते हैं, तो उसका नाम है क्या? ग्लूकोज। और जब ग्लूकोज जलेगा तो ऑक्सीजन तो है ही आपके पास, अब आप ग्लूकोज का सी ले लीजिए तो सी ओ टू बन जाता है और यही चार परसेंट आपका सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाता है। तो जब कभी भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाए कि कौन सी गैस आप सबसे ज्यादा अंदर ले जाते हैं, तो ऑक्सीजन भूल के भी नहीं बताइएगा, नाइट्रोजन याद रखिएगा। नाइट्रोजन गैस हम सबसे ज्यादा ले जाते हैं और जितनी गैस हम ले जाते हैं उतना पूरा हम बाहर निकाल देते हैं। ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए आगे बढ़ते हैं। बालक, एक बार ऑक्सीजन ले जाने में और एक बार सी ओ टू को बाहर निकालने में हमें पांच सेकंड लग जाता है। यानी जब हमने एक बार सांस लिया तो पांच सेकंड लग जाएगा। लेकिन अगर हम एक मिनट में काउंट करना चाहते हैं कि कितनी बार हम ऑक्सीजन अंदर ले जाते हैं और कितनी बार हम सी ओ टू छोड़ते हैं, तो इसके लिए आपको पांच को पांच से सिक्सटी को डिवाइड करना होगा और आपका आंसर आएगा ट्वेल्व। तो एक मिनट में हम कितनी बार सांस लेते हैं? बारह से पंद्रह बार आप ऑक्सीजन अंदर ले जाते हैं और बारह से पंद्रह बार आप ऑक्सीजन को छोड़ देते हैं कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में। तो याद रखना, एक बार ऑक्सीजन अंदर ले जाना और सी ओ टू को बाहर निकालना, यह दोनों क्रिया में आपको पांच सेकंड लगते हैं और एक मिनट में आप कितना सांस लेते हैं? बारह से पंद्रह बार। बच्चों और कुत्तों में यह ज़्यादा होता है, कुत्तों में यह लगभग तीस से ऊपर होता है, लेकिन बच्चों में भी ये कम से कम पच्चीस से सत्ताईस बार पाया जाता है। उम्मीद करता हूं आपको शब्दों को चयन आपने कर लिया होगा। बेटा देखो, एपिग्लॉटिस एक ढक्कन है, जब आप खाना खाओगे तो ऑक्सीजन अंदर नहीं ले जा सकते और जब आप ऑक्सीजन अंदर ले जाओगे तो आप खाना अंदर नहीं ले जा सकते। लैरिंग्स क्या है? लैरिंग्स एक प्रकार का वॉइस बॉक्स है और आप चाहे नाक से सांस लो, चाहे आप मुंह से सांस लो, आप कहीं से भी सांस लो, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। शब्दों को ध्यान रखिएगा, पांच सेकंड में दो बार आप सांस ले सकते हैं, एक बार ऑक्सीजन अंदर ले जा सकते हैं और सी ओ टू बाहर निकाल सकते हैं। बारह से पंद्रह बार कितने मिनट में? एक मिनट में आप कर सकते हैं। शब्दों को याद रखिएगा। अब देखो बेटा, वही सेम चीज लिखा हुआ है जो मैंने अभी आपको पढ़ाया है, ये आपको पीडीएफ के फॉर्म में अवेलेबल हो जाएगा। Larynx is also known as voice box, यानी लैरिंग्स को हम स्वर तंत्र के नाम से भी जानते हैं, यानी हमारा जो आवाज निकलता है वो कहां से निकलता है उसे हम क्या बोलते हैं, वोकल कॉर्ड या लैरिंग्स आप कह सकते हैं। ठीक है, श्वसन क्रिया के लिए कॉकरोच में कौन सा अंग होता है? तो बेटा अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था, श्वसन क्रिया के लिए कॉकरोच में ट्रैकियल अंग पाया जाता है। बताइए एल्वोलाई कहाँ का पार्ट है जो अंगूर के गुच्छों की तरह था, तो एल्वोलाई किसका पार्ट है? तो आपका उत्तर होगा क्या, फेफड़ों का भाग होता है, याद रखिएगा। अब देखो आप लोगों को पता होना चाहिए, मैं आपको एक सिंपल बात बताता हूं, अभी समझ में आ जाएगा आपको। मान लीजिए आपके सामने ये अंगूर के गुच्छे हैं, ये देखो इस तरीके से, इसमें अंदर ऑक्सीजन मौजूद है, ये मान लीजिए ये गुच्छे हैं। अब आपको समझाते हैं कि कैसे कैसे आखिरकार ऑक्सीजन आपके फेफड़ों से ब्लड में जाती। तो इसको जरा दूसरा कलर ले लेते हैं तो शायद हम इसको आसानी से समझा ले जाएंगे आपको। चलिए अब मान लो यहां पर बेटा ऑक्सीजन आ चुकी है, मान लीजिए इन जगहों पे ऑक्सीजन आ चुकी है, ये देखो ऑक्सीजन आ गई। अब हमारा ब्लड उसको कैसे लेगा, तो एक सिंपल सा तरीका बताते हैं। यहां पर आपके रक्त नलिकाएं हैं, ये देखो ये ब्लड वेसल्स हैं, ये ये देखो ये ब्लड वेसल्स है। अब क्या करेगी, आप जानते हैं प्रेशर हमेशा हायर टू लोअर चलता है, यानी उच्च दाब निम्न दाब की ओर गमन करता है। अब एक प्रश्न है आपसे कि जब ऑक्सीजन फेफड़ों में आई, जब ऑक्सीजन फेफड़ों में आई तो प्रेशर कहां का ज्यादा होगा? तो डेफिनेटली प्रेशर कहां का ज्यादा होगा बताइए, डेफिनेटली प्रेशर कहां का ज्यादा होगा? एल्वोलाई का। कहां का प्रेशर ज्यादा होगा? एल्वोलाई जो अंगूर के गुच्छों का, यानी इसके अंदर का प्रेशर ज्यादा होगा। और बेटा रक्त नलिकाओं का प्रेशर क्या होगा? कम, यानी जिसे हम कहते हैं रक्त नलिका, तो रक्त नलिका का प्रेशर क्या होगा? कम, लो प्रेशर हाई प्रेशर। तो मूवमेंट किधर से किधर हो जाएगा? तुरंत आपके चैम्बर से ब्लड में आपका ऑक्सीजन आ जाएगा। तो कुल मिलाकर के आपका, आपका ऑक्सीजन जो हम लेते हैं वह एल्वोलाई से ब्लड वेसल्स में या रक्त नलिका में जाने का प्रोसेस क्या है? दाबांतर है। क्या है? दाब अंतर। दाबांतर मतलब समझते हैं आप, यानी pressure difference, higher to lower. इसी का उल्टा होगा जब हमारी बॉडी से CO2 बाहर जाएगी। तो देखिएगा इधर, अब मान लीजिए आपका CO2 इस जगह पर मौजूद है, तो डेफिनेटली आपका ब्लड में मौजूद है, ब्लड वेसल्स में CO2 मौजूद है। अब क्या होगा, अब ऑक्सीजन तो यहां है नहीं, तो क्या होगा, यहां पर हाई प्रेशर हो जाएगा, यानी ब्लड वेसल्स पर हाई प्रेशर हो जाएगा रक्त नलिका में, और बेटा यही CO2 अंदर की ओर मूव कर जाएगी और यह जो CO2 है ना, इसे हम लोग फेफड़ों के माध्यम से आपके शरीर से बाहर निकाल देंगे। तो कुल मिलाकर के एक्सचेंज ऑफ गैस यानी गैसों का विनिमय किसके माध्यम से होता है, तो दाबांतर के कारण होता है, यानी प्रेशर डिफरेंस के कारण ऐसा होता है। ध्यान रखिएगा इस बात को, तो दाबांतर के कारण होता है और हम इसे कहते हैं प्रेशर डिफरेंस। तो पहले ऑक्सीजन लीजिए, फिर उसको अंगूर के गुच्छों में ले जाइए, अंगूर के गुच्छों से आप उसे रक्त नलिका में ले जाइए और उस ऑक्सीजन का ग्लूकोज को जलाने में उपयोग कर लीजिए। बहुत आसान होता है, जहां आपके सामने मैंने लगभग आपको सारी बातें बताई हैं। ठीक है, तो देखिए अब आइए नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं बेटा। हाँ, अभी तक तो मैंने आपको तंत्र के बारे में बताया था, लेकिन अब मैं आपको श्वसन प्रक्रिया के बारे में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले कुछ बातें भी बताऊंगा। देखो ध्यान से देखना, सांस लेने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था, यानी श्वसन क्रिया के पीछे का टारगेट क्या था। तो याद रखना, श्वसन क्रिया के पीछे का टारगेट था ग्लूकोज को जलाना ऑक्सीजन के साथ। तो अब जरा सा कुछ बातों को समझ, समझने की कोशिश करिए। अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम सांस नहीं ले रहे हैं, अब हम उस ग्लूकोज को जला रहे हैं जिस ग्लूकोज को हमने खाना पचाने के बाद बनाया था। तो अब हम आपको बेटा अंगों के बारे में ना बता करके श्वसन प्रक्रिया के बारे में समझाने जा रहे हैं, श्वसन क्रिया के बारे में समझाने जा रहे हैं। और श्वसन क्यों होता है, श्वसन क्रिया क्यों होती है, तो श्वसन क्रिया के पीछे कौन है, ग्लूकोज को जलाना और क्या ले लेना, एनर्जी ले लेना। ठीक है, चलो देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं एक्सटर्नल रिस्पिरेशन, बाह्य श्वसन। बाह्य श्वसन में क्या होना है, ऑक्सीजन आएगी, CO2 चली जाएगी, यानी ऑक्सीजन आ गई, CO2 चली गई। तो ऑक्सीजन का आना और CO2 का जाना ही बाह्य श्वसन है। जैसे ये प्रक्रिया पूरी हो गई। अब आते हैं हम लोग, जब ऑक्सीजन भी आपके पास हो गया, ग्लूकोज भी हो गया, तो क्या करते हैं, अब हम ग्लूकोज को जला देते हैं। तो बेटा कहीं ना कहीं तो जलाओगे, कोई ना कोई जगह तो होगी उसे जलाने की, तो उस जगह का नाम है क्या, सेल या कोशिका। इसीलिए हम इसे कोशिकीय श्वसन के नाम से भी जानते हैं। तो याद रखना, ग्लूकोज कहां जलेगा, सेल में जलेगा। और आप जानते हैं सेल पढ़ाएंगे आपको तो बताएंगे, इधर देखो ध्यान से, एक उंगली की तरह संरचना होती है और यहां पर लिक्विड भरा होता है, याद रखना। और बेटा इसको हम लोग कहते हैं क्या, माइटोकॉन्ड्रिया। हाँ, और इसे हम कहते हैं क्या, साइटोप्लाज्म। हम इसे हिंदी में कहते हैं कोशा द्रव्य, और माइटोकॉन्ड्रिया को माइटोकॉन्ड्रिया ही कहते हैं। तो एक बात बताओ बच्चा, सेल के अंदर एक खूबी है क्या, ग्लूकोज जलेगा तो ऑक्सीजन के साथ भी जलेगा और ऑक्सीजन के बिना भी जलेगा। तो देखिएगा, अगर ऑक्सीजन के बिना जलता है तो उस क्रिया का नाम क्या है, एनएरोबिक, अनॉक्सी श्वसन। और अगर ऑक्सीजन के साथ जलता है, मान लो ये ऑक्सीजन के बिना ग्लूकोज जल रहा है, तो इसे कहते हैं अनऑक्सी, यानी ऑक्सीजन का उपयोग नहीं हो रहा है यहां पर। अब दूसरा है, इसे कह रहे हैं ऑक्सी, यानी डेफिनेटली यहां पर ऑक्सीजन का उपयोग हो रहा है। इसका मतलब तो यही हुआ कि जब हम ग्लूकोज को जलाते हैं तो दो तरीके से जला सकते हैं, बिना ऑक्सीजन के और ऑक्सीजन के साथ। लेकिन एक बात यहां पर नोट करने की है कि अगर आप ग्लूकोज को जलाते हैं तो आपको एनर्जी किसमें ज्यादा मिलेगी, तो उस क्रिया का नाम है क्या, एरोबिक रेस्पिरेशन प्रोसेस, ऑक्सी श्वसन क्रिया। ऑक्सी श्वसन क्रिया में सबसे ज्यादा ऊर्जा आपको प्राप्त होगी। लेकिन मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं, जब हम दौड़ लगाते हैं, जब हम दौड़ लगाते हैं तो हम दौड़ लगाते हैं तो हमारी सांस लेने की दर, रेट ऑफ रेस्पिरेशन बढ़ जाता है कि घट जाता है? डेफिनेटली बढ़ जाता है। जब हम दौड़ लगाते हैं तो हम जल्दी थक जाते हैं या देर में थकते हैं? जल्दी थक जाते हैं।
तो क्या जितनी एनर्जी की जरूरत हमें है, क्या उतनी एनर्जी हमें मिल जाती है या नहीं मिलती? तो सत्य तो यह है कि उतनी एनर्जी हमें नहीं मिलती। तो बेटा याद रखना, उस कंडीशन में हमारे शरीर में, हमारे शरीर को बचाने के लिए, ऊर्जा देने के लिए हमारा बॉडी ग्लूकोज को बिना ऑक्सीजन के भी जलाना शुरू कर देगा और उस क्रिया को कहते हैं क्या? एनएरोबिक रेस्पिरेशन। इसका मतलब यह हुआ, इसका मतलब क्या हुआ मैं आपको बताता हूं। इसका मतलब यह हुआ कि आपकी बॉडी में ग्लूकोज दो तरीके से जलेगा, ऑक्सीजन के साथ भी और ऑक्सीजन के बाद भी। तो जिस समय आप दौड़ लगाते हैं, जिस समय आप मेहनत करते हैं, उस समय बिना ऑक्सीजन के क्रिया होगी ज्यादा, लेकिन आपको एनर्जी सबसे ज्यादा किसमें मिलेगी, तो उसका नाम है क्या? एरोबिक रेस्पिरेशन, ऑक्सी श्वसन। समझ में आ गई बात? तो बेटा ग्लूकोज दो तरीके से जलेगा, एक बिना ऑक्सीजन के और एक ऑक्सीजन के साथ भी जलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बताइए आप, पावर हाउस किसको कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को। तो डेफिनेटली आप चीजों को समझिए, माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस किया कहा जाता है। और एनर्जी किसमें ज्यादा मिलती है? दौड़ लगाते समय नहीं, दौड़ लगाते समय भी एनर्जी यहीं पर ज्यादा मिलेगी ऑक्सीजन के साथ, लेकिन सबसे ज्यादा क्रिया कौन सी होगी? अनऑक्सी श्वसन क्रिया होगी। ध्यान रखिएगा इस बात को। तो बेटा याद रखना, माइटोकॉन्ड्रिया में कौन सी क्रिया होगी, तो उसका नाम है ऑक्सी श्वसन क्रिया। एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। माइटोकॉन्ड्रिया में कौन सी क्रिया होगी? ऑक्सी श्वसन क्रिया। हम इसे हेंस क्रैब साइकिल भी कहते हैं, हेंस क्रैब चक्र भी कहते हैं। हेंस क्रैब नाम के एक साइंटिस्ट हुआ करते थे, इन्होंने खोजा था, इसीलिए इसका नाम पड़ा क्या? Hence Krebs cycle. और जानते हैं तो अब बिना ऑक्सीजन वाली क्रिया कहां होती है? तो कोशाद्रव्य में होती है। मैं आपको यहां पर दो फैक्ट और बताता हूं। अगर आप दौड़ लगाएंगे तो आपकी बॉडी में ग्लूकोज बिना ऑक्सीजन के जलेगा और जो उसका प्रोडक्ट बनेगा वही प्रोडक्ट अगली वाली क्रिया में इस्तेमाल होगा, तभी आपको ज्यादा एनर्जी मिलेगी। इसका मतलब अगर ये वाली क्रिया नहीं होगी तो ये वाली क्रिया भी नहीं होगी। तो याद रखना, सबसे ज्यादा एनर्जी ऑक्सी श्वसन क्रिया में मिलती है जो माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। अनऑक्सी श्वसन को ग्लाइकोलाइसिस भी कहते हैं और ऑक्सी श्वसन को हम हेंस क्रेब्स साइकिल के नाम से भी जानते हैं। एनर्जी यहां ज्यादा मिलेगी, यह क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, लेकिन दौड़ लगाते समय सबसे ज्यादा कौन सी क्रिया होगी? एरोबिक एन एरोबिक रेस्पिरेशन होगी। इनके दूसरे वाले नाम भी आप लोग याद रखिएगा। तो आइए अब हम सबसे पहले ये वाला प्रोसेस आपको समझाने जा रहे हैं, अनऑक्सी श्वसन क्रिया। देखो अब प्रोसेस में आते हैं, बहुत सिंपल सा है, आपको बता ही चुका हूं अभी अभी थोड़ी देर पहले। अनॉक्सी श्वसन क्रिया, अनॉक्सी मतलब बिना ऑक्सीजन के, अनॉक्सी श्वसन क्रिया कोशा द्रव्य में होता है और ऑक्सी श्वसन क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, अभी अभी बता चुका हूं। और हां, ऑक्सी श्वसन क्रिया में एनर्जी मिलेगी ज्यादा। और हां, ग्लाइकोलिसिस की क्रिया को, ग्लाइकोलिसिस की क्रिया का मतलब क्या हुआ? बिना ऑक्सीजन वाली क्रिया, एन एरोबिक रेस्पिरेशन, अनॉक्सी श्वसन क्रिया। तो ग्लाइकोलिसिस की क्रिया को ईएमपी पाथवे के नाम से भी जाना जाता है। ईएमपी पाथवे का मतलब क्या होता है बेटा? तीन साइंटिस्ट थे जिन्होंने इसे मिलके खोजा था, इसीलिए इसका नाम पड़ा ईएमपी पाथवे। क्या नाम है? एम्बडन, मेयरहाफ, पार्सन। तो अब मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं कि यह बताओ कौन सी क्रिया को हम ईएमपी पाथवे के नाम से जानते हैं? तो आप झट से उत्तर देना, सर बिना ऑक्सीजन वाली क्रिया जो होती है ग्लाइकोलाइसिस, हम उसे क्या कहते हैं? हम उसे ईएमपी पाथवे के नाम से जानते हैं। और हेंस क्रेब्स साइकिल किसे कहते हैं? तो याद रखिएगा हेंस क्रेब्स साइकिल किसे कहते हैं, तो वो था क्या? ऑक्सी श्वसन क्रिया। अभी वो आगे आएगा। तो चलिए उम्मीद करता हूं बेटा यहां तक समझ में आ जाएगा। ऑक्सी श्वसन क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में, अनॉक्सी श्वसन क्रिया कोशा द्रव्य में पाई जाती है और बिना ऑक्सीजन वाली क्रिया को ईएमपी पाथवे कहते हैं, क्योंकि इसको तीन साइंटिस्टों ने खोजा था, एम्बडेन, मेयरहाफ एंड क्या, तीन साइंटिस्टों ने मिलके पार्सन नाम के वैज्ञानिक ने किया था। तो आइए आगे बढ़ते हैं और आगे समझाने की कोशिश करते हैं। अब देखो बेटा, सबसे पहले हम बिना ऑक्सीजन वाली क्रिया करते हैं, ठीक है। ये जो आपके सामने लिखा हुआ है ना, हो सके तो आप इसको याद मत करना, ये आपके लिए बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। ये इक्वेशन लिखा हुआ है कि कैसे कैसे प्रोसेस होता है। और अगर आपको केमिस्ट्री थोड़ा बहुत भी आती है तो मेरा एक सुझाव रहेगा, आप इसको कभी भी इस इक्वेशन को बैलेंस नहीं करना। हम इस इक्वेशन को यहां लिखना नहीं चाहते थे, लेकिन इसलिए लिखा ताकि आप समझ जाएं। यहां पर बैलेंस नहीं करिएगा, मेन टारगेट है क्या बनाना, प्रोडक्ट बनाना, ताकि अगली वाली क्रिया ऑक्सीजन के साथ वाली आसानी से हो जाए, ठीक है। देखना इधर, यह है बिना ऑक्सीजन वाली क्रिया। जब आप दौड़ लगाएंगे तो सबसे ज्यादा क्रिया होगी। देखो लिखा हुआ है, अधिकतम अनाक्सी श्वसन क्रिया दौड़ लगाते समय होती है। अक्सर एक क्वेश्चन बनता है, अगर आप लोगों को पता हो या ना पता हो तो मैं बता देता हूं। अक्सर एक क्वेश्चन बनता है कि शरीर में दर्द कौन से अम्ल के जमा हो जाने पर होता है। तो बड़ा कॉमन सा क्वेश्चन है, उसका नाम है क्या? Lactic acid. सॉरी, तो याद रखिएगा, आप लोगों को पता होना चाहिए कौन सा अम्ल आपके शरीर में इकट्ठा हो जाता है, तो उसका नाम है क्या? लैक्टिक एसिड। ये ध्यान रखो। और हां, आपके शरीर में ऐंठन होने लगती है तो आप रुक जाते हैं। जैसे मान लो आप दौड़ रहे हैं लगातार, अचानक आपकी एक ऐसी स्थिति बन जाती है कि आप दौड़ते दौड़ते थक जाते हैं और थक करके हार जाते हैं और आपके शरीर में एक अजीब सा ऐंठन बन जाता है। तो बेटा इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही ये ग्लूकोज जलेगा, ये देखो यहां पर एक तीर का निशान लगा लीजिएगा ये, हाँ, जब ये ग्लूकोज बनेगा, ये glucose C six H twelve O six, ये है ग्लूकोज, हम इसको जला रहे हैं, जलाने के बाद तुरंत शराब बनेगी, नाम है एथिल अल्कोहल। और अचानक क्या होगा, आप दौड़ते दौड़ते थक जाएंगे और आपके शरीर में लैक्टिक एसिड बन जाएगा। लेकिन जब आप आराम कर लेते हैं थोड़ा सा, तो यही लैक्टिक एसिड किसमें बदल जाता है? पायरुविक एसिड में, और आप फिर से दौड़ने की स्थिति में आ जाते हैं। तो अब आपके एग्जाम में एक बार प्रश्न पूछा गया, ये बताओ ऑक्सी श्वसन क्रिया का अंतिम उत्पाद क्या होता है, लास्ट प्रोडक्ट क्या होता है? तो ऑक्सी श्वसन क्रिया का अंतिम उत्पाद क्या होता है बेटा? पायरुविक एसिड होता है। इसको याद रखिएगा, इसको ध्यान रखिएगा। और जानते हैं, ये बताओ हमारे शरीर में एनर्जी किस रूप में बनती है? एटीपी के रूप में बनती है। और बेटा भंडारित भी किस रूप में होती है? एटीपी के रूप में होती है। और हम अपनी ऊर्जा का इस्तेमाल किस रूप में करते हैं? किलो कैलोरी के रूप में करते हैं। मान लीजिए आप इंडियन हैं और आप शहरी इंडियन हैं, तो आप अगर महिला हैं तो आपको 1800 किलो कैलोरी ऊर्जा की जरूरत होगी शहरी महिला को। लेकिन अगर आप पुरुष हैं तो आपको 2200 किलो कैलोरी ऊर्जा की जरूरत होगी। लेकिन अगर आप गांव में हैं तो इसमें चार चार सौ बढ़ा लीजिएगा, क्योंकि मजदूर महिला वगैरह जो होती हैं और मजदूर जो पुरुष होता है उसमें एनर्जी की जरूरत होती है। लेकिन यह संख्या अमेरिका हो या यूरोपियन कंट्री हो, वहां पर ज्यादा होती है। हम लोगों के यहां उतनी कैलोरी नहीं मिल पाती जितनी उनको जरूरत होती है, लेकिन विदेशों में उतनी कैलोरी उन लोगों को पता। जैसे अब हम हमको भूख लगी तो पता चला जितना भुजिया का पैकेट रखा हम सबे खा गए, तो जब भुजिया का पैकेट रखा सब खा गए तो उसमें क्या पता चलेगा कि भैया कितना कैलोरी है कितना क्या है। वो भले उसमें लिखा हो तो क्या फर्क पड़ता।
लेकिन वहां पे क्या है, वहां पे लोग बड़ा सिस्टमेटिक तरीके से खाते हैं। अगर उन्होंने एक नट खाया है, मान लीजिए उन्होंने एक अखरोट खा लिया है, तो अब उन्होंने एक मूंगफली का दाना खाया तो उनको एक पता है कि भैया इस मूंगफली के दाने में भी कितना कैलोरी ऊर्जा होगा। अब हम लोगों को भूख लगी, पता चला बाजार गए, चार समोसे ही खा लिया, तो अब क्या पता कि कितना एनर्जी उसमें है समोसे में, छोटा वाला समोसा एक बड़ा वाला समोसा, कि वो रामलाल का समोसा है कि श्यामलाल का समोसा, कैसे बता पाएंगे। तो देखिए, तो बेटा याद रखना, इस संपूर्ण क्रिया में जो ऊर्जा बनती है वो चार एटीपी बनती है। आपसे पूछा गया था एक बार, ये बताइए बिना ऑक्सीजन वाली क्रिया में यानी ग्लाइकोलिसिस में कितनी कुल ऊर्जा मिलती है? चार एटीपी। और आपको इस पूरी प्रक्रिया में दो एटीपी इस्तेमाल हो जाती है और आपके पास कुल ऊर्जा नेट गेन एनर्जी कितनी मिलती है? दो एटीपी। एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ध्यान रखिएगा बेटा, आराम के समय लैक्टिक अम्ल पायरुविक अम्ल में बदल जाता है और हमारे शरीर में थकान क्यों लगती है? लैक्टिक अम्ल के जमा हो जाने पर लगती है। इस क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन बनेगा, जो अगली वाली जो क्रिया है ऑक्सीजन वाली, उसमें इस्तेमाल होने जा रहा है। तो आइए अगले स्लाइड पर बात करते हैं। देखो इधर आपको जैसा अभी मैंने पढ़ाया वही चीजें लिखी हुई हैं। Pyruvic acid is last product of anaerobic respiration. Pyruvic अम्ल अनॉक्सी श्वसन क्रिया का अंतिम उत्पाद होता है। थोड़ा ये जटिल है बेटा, फिर भी आपको समझना होगा क्योंकि एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए थोड़ा सा जटिलताएं हैं, फिर भी समझने की कोशिश करिए। सांस लेने का मुख्य उद्देश्य क्या है? ऑक्सीजन लेना और ऑक्सीजन लेकर के ग्लूकोज को जलाना। अगर आप ग्लूकोज को नहीं जलाओगे तो उस ऑक्सीजन का कोई मतलब नहीं है जो ऑक्सीजन आपने लिया है। कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन अनॉक्सी श्वसन क्रिया से उत्पादित होते हैं, जैसा अभी मैंने बताया आपको। एटीपी ऊर्जा का रूप है जो मनुष्य के शरीर में भंडारित रहता है। तो इस पूरी क्रिया में कुल एनर्जी आपको कितनी प्राप्त हुई? दो एटीपी। शायद इतने में आप कोई काम नहीं कर पाओगे। इसीलिए अब हम ग्लूकोज को ऑक्सीजन के साथ जलाएंगे और हां, बिना ऑक्सीजन वाला जो एनारोबिक रेस्पिरेशन है हम उसे ग्लाइकोलाइसिस के नाम से भी जानते हैं, ग्लाइकोलिसिस क्रिया के नाम से भी जानते हैं। तो आइए अगला स्लाइड पे चलते हैं। अब देखो बेटा, अब ऑक्सीजन के साथ वाली क्रिया आ गई। कौन सी क्रिया आ गई आपके सामने? ऑक्सीजन के साथ वाली। तो बेटा बहुत सिंपल सी बात है, ऑक्सी क्रिया कहां होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में, जैसा कि मैंने अभी बताया आपको। अब मेरी बात ध्यान से सुनना। मान लीजिए बेटा ये माइटोकॉन्ड्रिया है, माइटोकॉन्ड्रिया में ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है, इसे हम कहते हैं क्या, आपके सामने भी लिखा हुआ है, हम इसे कहते हैं क्रिस्टी। कहीं लिखा होगा, ये देखो, ये देखो क्रिस्टी लिखा हुआ है।
माइटोकॉन्ड्रिया में उंगली की तरह संरचना को हम क्या कहते हैं? क्रिस्टी कहते हैं। और सुनो बेटा, इस क्रिस्टी में एक सिस्टम पाया जाता है और उस सिस्टम का नाम है क्या? इलेक्ट्रॉन। थोड़ा जटिल है फिर भी समझिएगा, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। क्या पाया जाता है? Electron transport system. फिर से मैं आपको बताता हूं, ऑक्सीजन वाली क्रिया कहां होती है? ऑक्सीजन वाली क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। माइटोकॉन्ड्रिया में उंगली की तरह संरचना क्या पाई जाती है? क्रिस्टी पाई जाती, ठीक है। इस क्रिस्टी में एक सिस्टम पाया जाता है, इलेक्ट्रॉन परिवहन तंत्र। उस क्रिस्टी में इलेक्ट्रॉन परिवहन तंत्र पाया जाता है। और सुनोगे बेटा, जो पुरानी वाली क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन आपने बनाया था, वो आपस में पायरुविक अम्ल की उपस्थिति में क्रिया करेंगे और क्या बना लेंगे? एसिटल कोएंजाइम ए। क्या बना लेंगे? एसिटल सीओ एंजाइम ए। ये थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, एसिटल कोएंजाइम ए ये बना लेते हैं। और आपको बिल्कुल जानने की जरूरत नहीं है कि एनएडी क्या है, एफएडी क्या है, एग्जाम में कम आता है, कोई जरूरत नहीं है। एसिटल कोएंजाइम के दो पार्ट हैं, एनएडी और एफएडी। एक एनएडी कितने के बराबर होता है? 5 एटीपी के, और एक एफएडी कितने के बराबर होता है? 2 एटीपी के बराबर होता है। तो याद रखना बच्चा, ऑक्सी श्वसन क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में पाई जाती है। उंगली के समान संरचना को क्रिस्टी कहते हैं और उस इलेक्ट उस उंगली की तरह संरचना में एक सिस्टम होता है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। और इस सिस्टम में पुरानी वाली क्रिया का, यानी बिना ऑक्सीजन वाली क्रिया का carbon dioxide, hydrogen, pyruvic acid आपस में क्रिया करता है और एसिटल कोएंजाइम ए का निर्माण करता है। ध्यान रखिएगा इस बात को। एसिटल कोएंजाइम दो प्रकार के होते हैं, एनएडी और एफएडी। एक एनएडी बराबर 5 एटीपी, एक एफएडी बराबर 2 एटीपी। तो इतना क्लियर हो गया होगा। और अब आइए लास्ट में ऊर्जा का निर्माण कर देते हैं, ध्यान से सुनिएगा। ऊर्जा का निर्माण, तो आपके शरीर में ऊर्जा का निर्माण होगा तो देखिएगा 3 एनएडी बनेगी, तो 3 और एक एनएडी 5 के बराबर है, तो 5 गुणे तीन, तीन पंद्रह हो गया। एक एफएडी कितने के बराबर है? 2 एटीपी के, तो ये देखो। और बेटा एक एटीपी भी बनेगी इस क्रिया में, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, इसको हटा दो। तो बेटा आपको याद रखना एक एटीपी बराबर कितना हो गया? 1 into one is equal to क्या हो गया? आप देखो यहां पर ये थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, इसको हम लोग जरा सा सही कर लेते हैं। पहले देखो मैं इसको सही कर देता हूं और आपको जो पीडीएफ मिलेगी वहां पर ये सही करके मिलेगी। देखो 3 एनएडी बराबर क्या बना? Three into five is equal to fifteen. अब क्या बना? एक एफएडी बनेगा, एक एफएडी बनेगा, एक एफएडी बनेगा बालक, तो one into two is equal to क्या हो गया? टू। अब एक एटीपी भी बन जाएगा, और एक एटीपी बना तो one into one is equal to one. अब देखिए जोड़िए इसको अट्ठारह, और अट्ठारह को हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं? क्योंकि दो अणु किस चीज के हैं? दो अणु पायरुविक अम्ल के होते हैं, दो अणु पायरुविक अम्ल के होते हैं, और जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो टोटल एनर्जी आपके सामने क्या मिलेगी? छत्तीस एटीपी। ध्यान रखना, तो याद रखना छत्तीस एटीपी के नाम से जानते हैं, आपके सामने ये लिखा भी हुआ है। तो इसका मतलब तो यही हुआ ना कि बिना ऑक्सीजन वाली क्रिया में कितना एटीपी बना? दो, और ऑक्सीजन वाली क्रिया में कितना एटीपी बना? छत्तीस। तो छत्तीस एटीपी बहुत होता है, ध्यान रखिएगा। अच्छा, बिना ऑक्सीजन वाली क्रिया में कौन सा लास्ट प्रोडक्ट था? Pyruvic acid. तो लेकिन ऑक्सीजन वाली क्रिया में लास्ट प्रोडक्ट क्या होता है? साइट्रिक अम्ल होता है। क्या होता है बेटा? साइट्रिक अम्ल होता है, ध्यान रखिएगा इस बात को। यानी कौन सा अम्ल होता है? तो साइट्रिक अम्ल पाया जाता है लास्ट प्रोडक्ट में। ये सब इक्वेशन आपको याद रखने की कोई जरूरत नहीं है। मैलिक एसिड सेब में पाया जाता है, सिट्रिक एसिड नींबू में पाया जाता है, लेकिन आपके शरीर में भी सिट्रिक एसिड का निर्माण हो जाता है। तो मुझे उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। हाँ, हमारे फेफड़ों में कई प्रकार की बीमारियां लग जाती हैं, तो आइए उन बीमारियों की भी चर्चा कर ही लेते हैं लगे हाथ। बेटा ये एसएससी में क्वेश्चन आया, सार्स नाम की बीमारी किससे होती है? तो सुनो, सार्स एक वायरस है, S A R S, SARS एक वायरस है, ठीक है। जब ये फेफड़ों में जाता है तो हमारी ट्यूब को परेशान करता है, ये सांस वाली नली को चोक कर देगा और बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो इसका पूरा नाम देख लो क्या है, सर्व एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। और हाँ, ये होता किससे है? वायरस से होता है। कौन सा वायरस है? सार्स वायरस है। देखो ये लिखा हुआ है, ठीक। एक बड़ा ही कॉमन रोग है जो अक्सर लोगों को हो जाता है, नाम है उसका टीबी। तो टीबी की बीमारी होती किससे है? तो याद रखना बच्चा, टीबी का जो रोग होता है वह बैक्टीरिया से होता है। कौन सा बैक्टीरिया है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। और हाँ, 24 मार्च को हम टीबी दिवस के रूप में मनाते हैं और बैक्टीरिया से होता है। टीबी ब्रेन में भी हो सकती है, brain TB, kidney TB, lungs TB और हड्डियों की टीबी भी हो सकती है। तो टीबी से बच के रहिए। और टीबी का इलाज है, इसीलिए टीबी से बचने का प्रयास करते रहिए और उस बैक्टीरिया से दूर रहिए, ठीक है। और अगर आपके बच्चे हो रहे हैं, भविष्य में चल करके आप पिता बनेंगे, तो आप अपने बच्चों को टीबी ना हो इसके लिए आप टीकाकरण करवाएंगे और उस टीके का नाम है बीसीजी। क्या नाम है उस टीके का? उस टीके का नाम है बीसीजी। फुल फॉर्म भी आपके सामने लिखा हुआ है। एक बीमारी होती है जिसका नाम है काली खांसी, कुत्ता खांसी। तो काली खांसी और कुत्ता खांसी जो होती है वह एक बैक्टीरिया से होता है, नाम है उसका पर्टूसिस। तो याद रखना इसे बैक्टीरिया कहते हैं। और हां, तीन बीमारियों के लिए एक टीकाकरण कराया जाता है और उस टीकाकरण का नाम है क्या? डीपीटी। तो डीपी का मतलब क्या हुआ? डी का मतलब क्या हुआ? डिप्थीरिया नाम की बीमारी। पी का मतलब क्या हुआ? काली खांसी नाम की बीमारी। और टिटनेस का मतलब जो आपके जबड़े जाम हो जाते हैं। तो तीन बीमारियों के लिए एक टीकाकरण किया जाता है। याद रखना डीपीटी की बीमारी के लिए तीन बीमारियां हैं डीपीटी की, और इन तीनों बीमारियों के लिए एक इंजेक्शन लगा दिया जाता है जिसे हम डीपीटी का इंजेक्शन कहते हैं। तो याद रखना काली खांसी हो या सार्स हो या ट्यूबरकुलोसिस तो या काली खांसी हो, ये सब बीमारियां आपके फेफड़ों की हैं, किससे होती हैं ये आपको पता है। अगली बीमारियां आते हैं। निमोनिया किससे होता है? फेफड़ों में पानी भर जाता है, वो भी बैक्टीरिया से होता है। डिप्लोकोकस न्यूमोनियाई नाम का बैक्टीरिया है जिसकी वजह से फेफड़ों में पानी भर जाते हैं। अस्थमा आप जानते हैं ट्राइकोफाइटान नाम का फंगस है, यानी कवक के द्वारा अस्थमा होता है। पूरा पाइप जाम हो जाता है, बड़ी दिक्कत आ जाती है, ध्यान रखना। और हां, एक बहुत खतरनाक रोग है एंथ्रेक्स। बेटा आप याद रखना, ये जो एंथ्रेक्स है ना, ये रोग ये सबसे पहले कहां पाया गया? सबसे पहले भेड़ में पाया गया, सबसे पहले भेड़ में पाया गया। और यह हमारे lungs को प्रभावित कर देता है। इसके बैक्टीरिया का नाम क्या है? Bacillus anthracis. एंथ्रेक्स से एंथ्रेसिस निकल गया। और याद रखना, भेड़ों से ऊन मिलता है और ऊन उद्योग में कार्य करने वाले कर्मचारियों में इस रोग के होने के चांस ज्यादा होते हैं। फेफड़ा जाम हो जाता है और आदमी के मरने के चांस हो जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आप लोगों को पता होना चाहिए, इसका उपयोग अमेरिका ने वियतनाम पर किया था एज अ बायोलॉजिकल वेपन। वहां पर बहुत बड़ी बड़ी घासें थी, तो उस घास को खत्म करने के लिए इसका जब छिड़काव किया गया तो वहां पर लोग भी मर गए, घास भी खत्म हुई, लोग भी मर गए। तो इसलिए इसका बैक्टीरिया सुरक्षित अमेरिका में रखा हुआ है अब दोबारा इसका उपयोग कभी नहीं किया गया। तो इसीलिए कहा जाता है कि एंथ्रेक्स का उपयोग बायोलॉजिकल वेपन या जैविक हथियार के रूप में भी किया जाता है। ध्यान रखिएगा इस बात को। तो मैंने आपके सामने लगभग चीजें डिस्कस कर दी हैं फेफड़ों से संबंधित, और आप हमसे कैसे कांटेक्ट कर सकते हैं, अपनी क्वेरीज कैसे भेज सकते हैं, अपने मित्रों को बताइए, दोस्तों को बताइए, परिवार में सदस्यों को बताइए कि एक त्रिपाठी सर हैं, सुधीर त्रिपाठी सर, वो हमें बायोलॉजी पढ़ा रहे हैं और हमें समझ में आ रहा है। मैं उम्मीद करता हूं बालक, अब तक मैंने दो लाख से भी ज़्यादा विद्यार्थियों को पढ़ाया है और उनमें से कम से कम बीस हज़ार, मुझे तो याद भी नहीं है कितने बालक कब कहाँ मिल जाते हैं और मुझे पता ही नहीं चलता। तो ऐसे इस बायोलॉजी को पढ़ने के बाद आपको सफलता निश्चित मिलेगी, गारंटीड सफलता मिलेगी। और आपके अपने एनटीपीसी के जितने भी क्वेश्चन आते हैं आरआरबी सीबीटी टू में, वैसे तो बायोलॉजी का कोई पोर्शन नहीं है RRB JE CBT two में, फिजिक्स और केमिस्ट्री का है, मैं जो आपको पढ़ा दूंगा उसी में से आएगा, उससे कुछ भी बाहर नहीं आएगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि कहां से कौन सा प्रश्न बन सकता है। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू।